हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। तो जिसका वेट कर रहे थे उन उसका जो वेट है वो ख़त्म हो गया है, यानी कि अभी आप अप्लाई कर सकते हो। जो रिवॉल्वेशन है वो और आंसर स्क्रिप्ट और ज़ेरॉक्स पेपर जो है वो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। ये बोथ स्टूडेंट्स के लिए है, Jammu Division और कश्मीर डिवीज़न के लिए भी है। और <clears throat> अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप इस नंबर पे भी कॉल कर सकते हो जो यहाँ पर दिया हुआ है। अदरवाइज ये Notification आपके लिए पढ़ूंगा और आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा क्या है। सबसे पहले ये Notification आपको वेबसाइट पर मिल जाएगी जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर है। और यहाँ पर 10th students है, 11th students है और 12th students है, ठीक। और उन्होंने साथ ही साथ अप्लाई भी यहाँ पर उसकी डेट जो है वो यहाँ मेंशन की है। यहाँ पर सबसे पहले जो ओपनिंग डेट है यहाँ पर देख सकते हो, चाहे आप 10th में 11th डेट सेम रहेगा, यहाँ पर लिखा हुआ है। देखो यहाँ पर डेट ओपनिंग है, जो आपका रिवॉल्वेशन है, फोटो स्टेट, फोटो स्टेट या ज़ेरॉक्स जिसको आप कहते हो, उसके लिए अगर अप्लाई करोगे तो सेकेंड जनवरी 2024 स्टार्ट हो जाएगी वो लिंक। उसके बाद जो लास्ट डेट है उसका आंसर स्क्रिप्ट का, ठीक, आंसर स्क्रिप्ट का जो लास्ट डेट है वो है 11 जनवरी 2024। जो अपलोड करना है आपको वापस कॉपी जो आपने चेक की होगी वो आपको वापस चेक करनी पड़ेगी। वो आपको इसका लास्ट डेट जो है वो है 13 जनवरी 2024। उसके बाद जो रीइवैल्यूएशन का लास्ट डेट है, क्योंकि रीइवैल्यूएशन का स्टार्ट जो डेट है वो है 2 जनवरी को, यानी सेकेंड जनवरी। उसके बाद लास्ट डेट 16 जनवरी 2024 को उसका लास्ट डेट है। और यहाँ पर आप देख सकते हो जो फीस है वो क्या है। देखो अगर आप रीइवैल्यूएशन भर सकोगे तो उसका जो फीस है वो क्या है, वो है 495 rupees per answer script and photo stat copy is 255 per answer script. तो ये आपको ऑनलाइन भरना पड़ेगा, क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से या नेट बैंकिंग से, जो भी आपको पसंद है उससे आप कर सकते हो। और आपको पता होगा कि रीइवैल्यूएशन में 20% मार्क्स तक आपको दे सकते हैं अगर आपने पेपर ठीक किया होगा तो। यहाँ पर लिखा हुआ है कंस्ट्रक्शंस, ये आप पढ़ सकते हो आराम से, ठीक। कंस्ट्रक्शन में यही दिया होता है कि आप कैसे भरोगे, विजिट कब करोगे, वेबसाइट पर क्या है, वो मैं आपको आगे बता दूंगा। लेकिन आपको फ़िलहाल यही काम करना पड़ेगा कि सेकंड, ठीक है ना, सेकंड जनवरी जब आ जाएगा वहाँ पर आपको अप्लाई करना पड़ेगा। मुझे लगता है कि 90% स्टूडेंट्स रिवॉल्वेशन के लिए अप्लाई करते हैं, ज़ेरॉक्स के लिए कम करते हैं क्योंकि वो प्रोसेस बड़ी रहती है। उसके बाद रिवॉल्वेशन का रिज़ल्ट जो होता है गाइस वो रहता है कम से कम 3 दिन या 5 दिन के बाद, या फिर उसमें भी 20 डेज़ लगते हैं। ये डिपेंड करता है कि ज़्यादा मत है तो ज़्यादा टाइम लगेगा, अगर कम रिवॉल्यूशन भरा है स्टूडेंट ने तो कम टाइम लग जाएगा। और अगर रिवॉल्यूशन में आपका मार्क्स जो है वो मिल गया तो आपका एडमिशन रेगुलर हो सकता है। और इसको ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में भी शेयर करना। दीजिए इजाज़त भाई को, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक सब्सक्राइब कर सकते हो। अल्लाह हाफिज़।